प्रिय सज्जनों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसे संत के बारे में बताऊंगा जो कैलाश के शिखर पर पहुंचा अध्यात्म के मार्ग से। मिलारेप तिब्बती संस्कृति में एक श्रद्धेय व्यक्ति केवल एक कवि और गायक से कहीं अधिक थे। वह एक रहस्यवादी शिक्षक और संत थे, जिनकी आध्यात्मिक यात्रा और गहन शिक्षाएं आज भी पीढ़ियों को प्रेरित करती है। उनका नाम, जिसका अर्थ है कपास पहने, उनकी सरल और विनम्र जीवन शैली को दर्शाता है, जिसे अक्सर पतले सफ़ेद सूती वस्त्रों में चित्रित किया जाता है। हालांकि इस अप्रत्याशित उपस्थिति के नीचे एक महान ऋषि की आत्मा थी, जिन्होंने तिब्बत के आध्यात्मिक परिदृश्य पर एक अमिट छाप छोड़ी। मिलारेप की जीवन कहानी आध्यात्मिक की परिवर्तनकारी शक्ति और मानव भावना के लचीलेपन का एक प्रमाण है। तिब्बत की खाम क्षेत्र में 1040 में ईस्वी में जन्मे उन्होंने अपनी शुरुआती वर्षों के दौरान भारी त्रासदी का अनुभव किया। अपने पिता की अचानक मृत्यु के बाद मिलारेप के परिवार को रिश्तेदारों के हाथों दुर्व्यवहार और अन्याय का सामना करना पड़ा। दुख और क्रोध से भस्म मिलारेप ने प्रतिशोध की मांग की, जिससे उसे एक जादूगर से काला जादू सीखने के लिए प्रेरित किया गया। उसने अपनी विनाशकारी शक्तियों को उन लोगों पर उजागर किया जिन्होंने उसके परिवार के साथ अन्याय किया था, जिससे बहुत पीड़ा हुई। हालांकि जैसे ही मिलारेप ने अपने कार्यों के परिणामों को देखा, वह पश्चाताप से भर गया और उसे अपने कार्यों के खालीपन और अंधेरे का एहसास हुआ। छुटकारे और आंतरिक शांति की तलाश में उन्होंने बौद्ध धर्म की ओर रुख किया और एक आध्यात्मिक शिक्षक की तलाश की। उनकी खोज अंततः उन्हें प्रसिद्ध बौद्ध गुरु मारपा के पास ले गया। मारपा के मार्गदर्शन में मिलारेप ने आध्यात्मिक अभ्यास और ध्यान की एक कठोर या, यात्रा शुरू की। उन्होंने तपस्या और तपस्या के जीवन को अपनाते हुए सभी सांसारिक इच्छाओं और सुख सुविधाओं का त्याग कर दिया। मिलारेप ने दूर दराज की गुफाओं और पहाड़ों में ध्यान करते हुए वास्तविकता की प्रकृति पर विचार करने और आध्यात्मिक जागृति की तलाश करने में वर्षों बिताए।
कहा जाता है कि मिलारेप की सबसे प्रतिष्ठित छवियों में से एक कैलाश पर्वत पर एक गुफा में बैठे हुए उनकी है, जो बौद्धों और हिंदुओं दोनों द्वारा पूजनीय एक पवित्र स्थल है। इस कवि में उन्हें एक थंगका में चित्रित किया गया है, एक पारंपरिक चित्रित कपड़ा जिसके पोर्टेबिलिटी के लिए रोल किया जा सकता है। बर्फ से ढकी चोटियों और मानसरोवर झील, जिसको मरपाम के आसपास का परिदृश्य दृश्य के आध्यात्मिक महत्व को जोड़ता है। मिलारेप की कलात्मक अभिव्यक्ति उनकी आध्यात्मिक प्रथाओं तक सीमित नहीं थी। वह एक विपुल कवि और गायक भी थे। कहा जाता है कि उन्होंने एक लाख से अधिक गीतों की रचना की, जिनमें से कई ने हिमालय की चोटियों और झीलों की सुंदरता और पवित्रता की प्रशंसा की। उनके काव्य छंद न केवल उनके आसपास के प्राकृतिक चमत्कारों को जश्न मनाते थे, बल्कि अपने शिष्यों और अनुयायियों की गहन आध्यात्मिक शिक्षाओं को व्यक्त करने के लिए एक माध्यम के रूप में भी काम करते थे। मिलारेप की शिक्षाओं ने आंतरिक परिवर्तन, करुणा और अंतिम सत्य की प्राप्ति के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने आत्मज्ञान के मार्ग की वकालत की, अपने शिष्यों को अपने आंतरिक संघर्षों को दूर करने और पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए मार्गदर्शक किया। उनकी बुद्धि और अंतर्दृष्टि तिब्बती बौद्ध धर्मों के चिकित्सकों और दुनिया भर में अन्य आध्यात्मिक साधकों को प्रेरित करती है। आज मिलारेप को सबसे महान तिब्बती ऋषियों में से एक के रूप में सम्मानित किया जाता है और उनकी जीवन कहानी और शिक्षाएँ विभिन्न ग्रंथों और शास्त्रों में संरक्षित है। उनका प्रभाव तिब्बत से परे फैला हुआ है, जो विभिन्न संस्कृतियों और पृष्ठभूमि में भक्तों तक पहुँचता है। थांगकस और अन्य कलाकृतियों में मिलारेप का चित्रण उनकी गहन आध्यात्मिक यात्रा और मानव आत्मा की परिवर्तनकारी शक्ति की याद दिलाता है। मिलारेप का जीवन मानवीय भावना के लचीलेपन और गहन परिवर्तन लाने के लिए आध्यात्मिक अभ्यास की शक्ति का प्रमाण है।
एक परेशान और प्रतिशोधी युवा से एक प्रबुद्ध ऋषि और कवि तक उनकी यात्रा आध्यात्मिक जागृति के मार्ग पर अनगिनत व्यक्तियों को प्रेरित करती है। मिलारेपा के थंगका और अन्य प्रतिनिधित्व उनकी विरासत की एक ज्वलंत अनुस्मारक के रूप में काम करते हैं, जो हमें हिमालयी परिदृश्य की शाश्वत सुंदरता और उनकी शिक्षाओं के कलातीत ज्ञान पर विचार करने के लिए आमंत्रित करते हैं। हरि ओम तत्सत।